आज हम पढ़ेंगे, EBS Class 5th Chapter 2 और Chapter का नाम है A Snack Charmer Story. Snack Charmer means होता है सपेरा, यानि एक सपेरे की कहानी, ओके? So, let's get started. I am Arya Naath, यानि इस कहानी में बता रहा है कि मैं Arya Naath हूँ. I can do something special which I am sure none of you can do. यानि मैं कुछ ऐसा special कर सकता हूँ, जो कि आप लोगों में से वो चीज़े नहीं कर सकती हूँ. Do you know what? क्या आप जानते हैं क्या? I can play with bean, यानि मैं bean को बजा सकता हूँ. Bean क्या होता है? आप देख रहे हैं यह जो person बजा रहा है, ठीके? इसको बोलते हैं bean जो हाथ में लिए रहता है, उसको बोलते हैं हम लोग bean. You must be surprised, आप आश्चर होगे. Yes, I can make snacks dance by playing the bean. यानि जब मैं क्या कर सकता हूँ? यानि जब मैं bean को बजाओंगा, तो क्या कर सकती हैं? साब जो हैं, वो डांस कर सकती हैं. I have learned this art from my family members. मैं इस तरह का art मैं अपने family members से सिखा हूँ. We people are known as Calvillias, यानि Calvillias इसको हम लोगों को बोलते हैं इस तरह के people को. My grandfather, Rosannath जी, was a famous among us of our people. यानि जो मेरे दादा जी थे, रोसन दास जी, वो क्या थे काफी famous थे इन सारे चीजों में. He could easily catch money, poisonous snacks, यानि जो मेरे दादा जी थे, वो actually में धेर सारे सांप, वो easily पकड़ सकते थे, चाहे वो कितना भी जहरीला हो. He tells me money stories about his past, वो अपने बारे में धेर सारे स्टोरी हम लोगों को बताते हैं. Come, listen to his story in his own words, यानि आईए और हम उनके ही वोड में वो स्टोरी को सुनते हैं. दादा जी remembers, मतलब दादा जी की यादे हैं. So, from the times of my grandfather and great grandfather, ठीक है, यानि grandfather के time में क्या होता था? We have always been saperas, snack charmers, जो दादा जी थे हमारे वो क्या थे हैं? वो एक sapera थे, मतलब snack charmers थे. Snacks have been important part of our life. और जो सांप थे, वो हमारे जीवन में काफी important part थे. We used to move from village to village, carrying our snacks in a bamboo basket. और हम लोग गाओं गाओं जाते थे, उस snacks को लेकर एक basket में उसको रख के. ठीक है, bamboo basket में रख के. Whenever he is stopped in a village, जब भी हम लोग गाओं में रुकते थे, a crowd would gather around us. जो कि धेर सारे जो भीड हमारे आसपात लग जाती थे. जब भी हम लोग गाओं में रुकते थे, तो ज़्यादा भीरभार लग जाती थे, ऐसा रोसंदास बोल ले हैं. We would then take out our snakes from our basket. तब हम लोग क्या करते थे? अपने सांपों को basket से निकालते थे. Then, even after the show, अंदोल सांप को दिखाने के बाद, people would stay on. People क्या करते थे? वहाँ पर रुक जाते थे उन सांप को देखने के लिए. They knew that in our teen box, there were many types of medicines for them. वो जानते थे कि हमारे छोटे सा teen box, जो था, teen का एक box होता था, उसमें क्या होती थी? बहुत धेर सारे दवाईया होती थी. We made this medicine from plants collected from the forest. हम लोग ने उस दवाईयो को कहा से बनाया था? जंगल से बनाया था, जो कि वो plants से collected किया गया था. I felt nice that I could help people with my medicines, even if doctor and hospital were off. यानि मैं सोचते था कि मैं इन दवाईयों से दूसरों की help करूँगा, जब भी hospitals क्या होते थे? बंद होते थे. So, people would give us some money, food grants. यानि people क्या करते थे? हमें कुछ भोजन देते थे, या कुछ अनाज देते थे और पैसे भी देते थे, इसके बदले. In this way, we could manage our life. और इसी तरह हमारी लाइब क्या होती है? बित्ती रही. Sometimes I was called to place where someone had been beaten by the snakes. और मैं कुछ जंगर पर ऐसे बुला जाता था, जहां पर, यानि किसी भी आदमी को सांप काट लिया होता था, तो हम लोग को वहां पर बुलाया जाता था. From the marks of the bats, I tried to find out which snakes had beaten the persons. और मैं उस सांप के काटे जहां पर सांप काटा हुआ रहता था, उस marks से हम लोग पहचायने की कोशिस करते थे, कि कौन सांप ने उस आदमी को काटा है. I would then give a medicine for that. और उसके बाद हम लोग उसको दवाईयां देते थे. But I have not always been on a time to help. लेकिन मैं हमेशा time पर नहीं पहुच पाता था उनको help करने के लिए. As you know, जैसा कि आप जानते हैं, some snacks bite can even cast that on the spot. यानि कुछ ऐसे भी सांप होते हैं, अगर वो आपको काट लेंगे, तो आपकी spot, मतलब जगहां पर ही मौथ हो जाएगी. But most of the snacks are not poisonous. लेकिन ठेल सारे ऐसे भी सांप हैं, जो कि ज़्यादा जरीले नहीं होते हैं. Sometimes, when someone, some farmers would come running for help shouting snack snack, I would catch that snack. यानि कुछ ऐसे भी farmers होते थी, हमारे पास दोड़ते हुए आते थे, कि चलिए सांप, हमारे यहाँ सांप है, ठीक है, सांप सब चिलाते थे. तो हम लोग क्या करते थे, उस सांप को पकरते थे. So, now, after all, catching snack was something I had been doing since my childhood. यानि सांप की पकरने की, जो मेरी पेशा थी, मेरी आदत थी, मैं उस सांप को पकरना मैं अपने बच्पन से ही करता था. These were the good days, यानि वो दिन भी काफी अच्छे थे हमारे लिए. We could help a lot of people in many ways, और हम लोग different तरह कर लोगों की help करते थे. We also entertain them, और हम लोग उनको entertain भी करते थे, मनुरंजन भी करते थे उनका. It was not like the day when everyone watch TV for entertainment. वो ऐसा दिन नहीं था, जो कि आजकल की तरह सब लोग TV देखते थे, उस तरह में TV नहीं थे. When I grew older, जब मैं बड़ा हो गया, my father taught me how to remove their poisonous teeth. और मेरे जब मैं बड़ा हो गया, तो मेरे पीता जी सिखाया है, कि हमें किस तरह से साप की दातों को निकालना चाहिए. He also taught me how to close the tube of poisonous in the snake's mouth. और उन्होंने हमें यह भी सिखाया है, कि हमें किस तरह से साप के मुँँ में जो tube होती है, जो हरवाली हमें किस तरह से उसको बंद करना चाहिए. Okay, so यहाँ पर कुछ कोश्चन है, यहाँ पर चलिए, इसको solve करते हैं. Think and tell, have you ever, पहला कोश्चन है, have you ever seen anyone playing a bean where? क्या आपको कभी bean बजाते हुए किसी को देखा है, अगर कहाँ देखा है, तो मैं बता दूँ कि धेर सारे जहाँ पर villages हैं, ठीक है, वहाँ पर सपेरा ज्यादा पहले आते थे, बट इस time पर बहुत ही कम आते हैं, ठीक है, तो क्या करते थे, सापों को अपने लेका आते थे साप को अपने बॉक्स से निकालते थे, और वहाँ पर क्या करते थे, बीन बजाना शुरू करते थे, और लोगों की तमासा जूट जाती थी, और धेर साई लोग उसको इंटर्टेन भी करते थे, अच्छे सा देखते भी थे, क्या आपने कभी सापो को देखा है, कहां पर देखा है, आप बता सकती है, मैंने सापो को देखा है, मैं अपने अकॉर्डिंग बता रहा हूं, मैंने अपने सापो को देखा है, यानि मैं सापो को देखा है, कहां पर खेतों में, क्या आप उससे डर गए है, जब उसको है ठीक है इसकीन होती है उपर की काफी वो भ्यानक लगती है देखने में ड्रावनी लगती है मुझे ठीक है और वो काफी मोटे होते हैं बड़े होते हैं ठीक है Do you think all snakes are poisonous क्या आपके हिसाब से जितने भी सांप होते हैं उनके जहर होते हैं केंसे सनग या नहीं कर सकती है वह सुन कर यह नहीं सकते हैं तो जो सांप हो bन की आवास सुन और डांस करते हैं नहीं जो actually वो dance करते हैं जो सपेरा होते हैं अपने पैट से वो इसारा करते हैं तो इसी के देखते हो क्या करते हैं move करते हैं अपने body को तो सब लोग कहते हैं वो dance कर रही है next है what can we do? हम लोग क्या कर सकते हैं आर्यानाथ your father used to travel with me ever since he was a young child यानि जो आर्यानाथ को बोला है कि जब तुम्हारे पीता जी थे ठीक है वो हमारे साथ childhood में क्या कर यंग जब थे वो हमारे साथ travel करते थे he learned to play the bean without being taught वो है bean को मतलब बजाना सिखे थे बिना किसी के सिखाए हुए this day it is difficult उस दिन क्या था काफी difficult थी and now the government has made a law that no one can catch the wild animals and keep them और यहां पर अब क्या हो गया government ने एक law बना दिया है कि बीना permissions या अब या क्या ऐसा भी law हो गया ठीक है कि हम किसी भी animal को पकड़ नहीं सकते हैं क्योंकि उसको हक है मतलब freedom है उसको गोमने के लिए जहां मन करें वहां जाने के लिए people kill the animals and sell their skin at the high prices क्यों बैन लगाया government ने इसलिए बैन लगाया था सापो पर क्योंकि कुछ ऐसे भी लोग थे हैं जो सापो को मार कर जान से मार कर उसके जो skin होते थे चमरी होती थी उसको market में जाकर बेचते थे और ज्यादा पैसे पाते थे so they made a law against this इसलिए सरकार ने इसारी rules या कानून बनाई with this law how will you earn our livelihood यानि आप सोच सकते हैं कि जब यह law बन गया इस तरह के कानून बन गया तो हम लोग किस तरह से अपने जीवन को चला सकते थे we people have never killed snakes हम लोग क्या किये हैं कभी भी मतलब सांपो को चोट नहीं पहुचाये थे ना ही हम लोग कभी सांपो को जान से मारे थे and sold their skin ना ही कभी हम लोग उसके skin को भी sell किये थे people say that लोग कहते हैं कि we keep the snake in bed हम लोग सांपो को अपने बेड में लेके भी सोते थे so condition if we wanted we could have earned a lot of money by killing snakes अगर हम लोग चाते हैं तो हम लोग धेड़ सारे रुपे कमा सकते थे उन सांपो को मार कर but हम लोग को ऐसा कभी भी हम लोग नहीं सोचे ऐसा ठीक है but we would never do that लेकिन हम लोग ऐसा कभी भी नहीं किये snacks are our treasure जो सांप हैं वो हमारी क्या है एक तरसे treasure है अके that we pass on from one generation to another वो क्या होती रहे है एक generation से दूसरे generation तक वो जाती थी यानि हम लोग यूच करते थे एक generation से दूसरे generation तक that we pass from one generation to another we even gift snacks to our daughters they get married ठीक है और हम लोग स्नेक यानि सांपों को gift देते थे जब हमारी लड़कियों की साधी होती थी इन आवर कोलबिया ठीक है कोलबिया डांस वी आल्सो वो लोग क्या कहते थे कोलबिया डांस करते थे तो डांस यान डांस करने के लिए once the dance of the snacks यानि सापको डांस करने के लिए आर्यानाथ you will have to make a different life for yourself यानि आर्यानाथ यानि पिता जी दादर जी कहते है उससे कि आपको अपने खुछ से एक लाइब बनानी पड़ेगी तुम्हें अपने फादर से जो भी गिप्ट मिली है आपको उसके साथ क्या करना चाहिए प्ले करना चाहिए मतलब उसको बजाना चाहिए यानि उसके कजिन और वो जो थे आर्यानाथ क्या करते थे दूसरों को इंटरेंट करते थे बीन को बजाकर बट डू नॉट वेस्ट वेबाओ सनेक यूद रहब गाट फ्रम इंटर्व इल्डर्स यानि हमें क्या करना है इस सांपों को जो भी हमें नालेज मिली है ठीक है और हमें सांपों से सेर करना चाहिए कैसे सांप से हमें बस सकते है ठीक है और कैसे हम लोग सांपों से हमें नहीं ड़ना चाहिए ठीक है आपको बताना है कि किया है जो स्नेक होते हैं वो को मतलब चूह को ना खाया तो रैट क्या करते हैं फ़सलों को बरबात कर देदे और फसलों काटते हैं, now we will tell our story, अब मैं आपको अपना story बताऊंगा, also make a new story of your life, आपको भी अपनी एक life की story बनानी चाहिए, to tell your grandchildren, यानि अपने से छोटे बच्चों को बताने के लिए, so यहाँ पर questions है, कुछ तो आज यह solve करते हैं, पहला question है, have you ever seen animal being used for entertainment of people, for example, in circus, on a road, in a park, यानि क्या आपने कभी किसी animal को देखा है, दूसरों को entertain करते हुए, in a circus, या road पर, या park में, हाँ, हम लोग ने circus में देखा है, जो पहले क्या होता था, लोग सेर या बाग जो होते थे, चिता होता था, ठीक है, tiger होते थे, वह उनका यूज करके, वह circus में दिखाते था, आपने कभ देखा था, हाँ, मैंने मेला में देखा था, ठीक है, next question, which animal sow did you see, आपने कौन से animal को देखा था, शेर को, यानि लायन को देखा था, ठीक है, how did people behave with the animal in the sow, was anyone teasing the animal, how, यानि जो सो में, circus में जो animal रहते हैं, लोग यानि जो circus दिखाता है, वो लोग उस animal के साथ किस तरह से बेखार करते हैं, क्या आपने, क्या आपने देखा है, जो कोई उसको teasing, यानि मतलब कोई सताते हैं, तो हाँ, मतलब थोड़ी problem तो होती है, जब लोग circus दिखाते हैं, ठीक है, तो वो क्या करते हैं, उनको electric sock देते हैं, टच करते हैं, उनको बहुत इस ते उनको sock को देख रहे थे, तो आपके दिमाग में किस तरह का question उट रहे थे, तो हमें क्या question उट रहे थे, कि हमें क्या करना चाहिए, किसी भी जानवर को उसका use करके लोगों का entertain नहीं करना चाहिए, क्योंकि हर एक जानवर के पास अपना एक हक होता है, अपना एक family होता है, ठीक है अपना एक freedom होना चाहिए उनको अपने घर में रहने के लिए अपने खुद के घर को बना के रहने के लिए क्योंकि जो अगर कोई भी जानवर है जो कि वह जंगल में रहता है तो उसको जंगल में ही रहना चाहिए क्योंकि वही उसके लिए suitable है अगर हम उसको कहीं दूसरे जगें ले जागे कहीं पार्क में या कहीं उसको किसी घर में रखते हैं तो वह काफी बुरा है ठीक है हमें ऐसा है बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए तो दोस्तों इसके साथ ये वीडियो खत्म होता है I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा अगर अच्छा लगा है प्लिस लाइक and subscribe my channel Thank you so much